अगर आपको पुत्र नहीं प्राप्त हो रहे हैं, आपके वंश में ही पुत्र नहीं पैदा हुए, यहाँ पे मैं कोई सेक्स डिटर्मिनेशन नहीं कर रहा, लेकिन मैं आपको पूर्व जन्म में जो आपने कर्म किए थे अपने 8th house से, उससे संबंधित ये वीडियो आपको बताऊंगा मैं। या फिर आपको बवासीर, फिशर, कब्ज, रक्तपात की समस्या है, वो कहीं ना कहीं हमारे पूर्व जन्म के कर्म से जो होते हैं उससे नृत्य होता है। अब तक हमने 6th house से संबंधित सारी वीडियो, सारी वीडियो में सारे ग्रहों को देख लिया था, प्लेलिस्ट सेक्शन को देख लीजिए। आज हम आगे मूव करेंगे 8th house में और यहाँ पे एक एक घर को देखेंगे, एक एक प्लेनेट को देखेंगे क्या क्या पूर्व जन्म में आपने कर्म किए थे। लेकिन आपको हर वीडियो अंत तक देखनी है। पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, और हमारे पुराने यूजर्स हैं तो चैनल को जरूर शेयर और सब्सक्राइब और लोगों को जरूर शेयर करवाइए। चलिए अष्टम भाव पे फोकस करेंगे, ठीक है जी। आठवें भाव में अगर Ketu यहाँ पे पाप पीड़ित हो जाए, अगर आपके इस घर में Ketu बैठा हो, ठीक है जी, और Ketu यहाँ पे पाप पीड़ित हो, पाप पीड़ित का मतलब क्या हो, या तो Ketu शनिदेव के साथ बैठ जाए पहला कंडीशन, या फिर Ketu जो है आपका शुक्रदेव का साथ, आपका मंगल के साथ बैठ जाए, या फिर Ketu जो है आपका सूर्यदेव के साथ बैठ जाए, ठीक है। और ये तो कंडीशन हो गई भैया आपका जो Ketu है वो यहाँ पे पाप पीड़ित हो गया। सिर्फ और सिर्फ बैठने से ही नहीं, सातवें घर में बैठकर यहाँ पे सातवीं दृष्टि डल जाए तब भी ये कंडीशन चरितार्थ होता है, या फिर शनि छठे घर में बैठ के यहाँ पे देखे तब भी ये चरितार्थ होता है, ठीक है जी। एक कंडीशन ये है कि Ketu आपका पीड़ित हो जाए। दूसरा कंडीशन ये है कि जो आपका गुरु है, जो आपका जुपिटर है आपके चार्ट में, अगर यह भी आपका वीक है, निर्बल है, या फिर अस्त हो रखा है, या फिर यह नीच का बैठा हुआ है, या फिर यह बाल अवस्था में, मृत अवस्था में बैठा हुआ है, तो ये कंडीशन हो सकती है कि आपको बच्चों, लड़कियां होंगी लेकिन आपको पुत्र प्राप्ति में संघर्ष करना पड़े, पुत्र की प्राप्ति आपको कम हो। तो ये इसका ये मतलब नहीं है कि आपने अपनी लड़कियों को नहीं पालना, आपने अपनी लड़कियों को पालना है और पूरी मेहनत के साथ, पूरी निष्ठा के साथ करना है, क्योंकि अगर लड़का पैदा नहीं हुआ तो ये आपके पिछले जन्म के कर्म थे जिसकी वजह से अर्थ अष्टम भाव में Ketu का दोष और गुरु का वीक होने का दोष आपको लगा है। इसका मेन रीज़न क्या था, ऐसा क्यों हुआ कि भाई आपने पिछली लाइफ में क्या हुआ, पिछली लाइफ में जब हम बात करते हैं आपने किसी शिशु को की भ्रूण हत्या की हो, ठीक है, या फिर किसी इंसान के शिशु को तड़पाया हो, या फिर आपने कुत्ते के पिल्ले को मारा हो, गाड़ी से कुचला हो, कुछ भी किसी तरीके से तड़पा तड़पा के मारा हो, ठीक है, तो इस जन्म में आपको दोष लग जाते हैं ये, और पुत्र प्राप्ति आपको नहीं हो पाती।
संतान कष्ट यहाँ पे देखने को मिलता है गुरु और Ketu अगर आपके चार्ट में प्रॉब्लमस्टिक है। ना केवल यही, यहाँ पे आपको प्रॉब्लम्स भी आ जाती है, जैसे मैंने आपको बताया बवासीर, ठीक है जी। आप देखेंगे कि एक एज में आपको बवासीर हो रहा है, कई बार तो युवावस्था में ही बवासीर हो जाता है। फिशर जैसी गुदा के रोग और मधुमेह जिसे हम कहते हैं डायबिटिक्स प्रॉब्लम, ये आपके चार्ट में देखने को मिल सकती है। कब्ज जो होगा, आपका रक्तपात के रोग भी आपको यहाँ पे तंग कर सकते हैं, चाहे आप फिर कोई भी दवा क्यों ना खा लें, रक्तपात आपका और कब्ज की समस्या आपको रहेगी रही की। और साथ ही साथ यहाँ पे जो इंसान होता है वो बहुत ज़्यादा अहंकारी भी बन जाता है, ये भी देखने को मिलता है। अहंकारी नेचर भी उसका होता है कहीं हद तक। तो अब आपको करना क्या है, आपको यह करना है, पशुओं की सेवा आपको करनी है, विशेषकर कुत्तों की सेवा आपको करनी है। चूहों के प्रति आपको नफरत नहीं रखना। घर में चूहे आते हैं तो उसे निकाल दीजिए, ना कि उसकी अपने हाथ से गला घोट कर मत मारिए। नफरत का भाव जो है उसे आपको हटाना होगा इस लाइफ में। याद रखिए, अगर इस जन्म में आपको कुत्ते देखकर भौंकते हैं और आपको कुत्ते काटने की कोशिश करते हैं या काटते हों तो उसे देखते ही डरकर भागते हों, ये स्थिति और ख़राब हो जाती है और ये इस बात को पुष्टि करती है कि आपने लास्ट वर्ष में कुछ ऐसा ज़रूर किया था। आगे चलते अगर आपको किसी प्रकार की Consultation चाहिए तो आप अपनी एंड्रॉयड ऐप खोलिए और उस एंड्रॉयड ऐप में से आपको जो खोलना है आपको ले आना है ज्योतिष घर को, और यहाँ पे फ्री सेक्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो एक कोड आपके पास दिखेगा। इस कोड को आपको हमें इंस्टाग्राम पे शेयर करना है अपने लग्न चार्ट और विंशोत्तरी दशा के साथ। हम आपको कोशिश करेंगे कि आपके एक क्वेश्चन का जवाब दें। देखिए यहाँ पे हमने एस्ट्रोलॉजर सेक्शन दे रखा है, बहुत सारे टूल दे रखे हैं, रिपोर्ट सेक्शन दे रखा है, आपका चक्र दे रखे हैं, पंचांग दे रखे हैं, आपके बॉडी के जितने भी दोष हैं वो सब कुछ इसमें free of cost दिया हुआ है। तो आप इसको अभी डाउनलोड कीजिए और अपना फ्री डैशबोर्ड पाइए। तो आपने यह देख लिया कि भैया यहाँ पे अगर Ketu पीड़ित है और गुरु वीक है तो कुछ ना कुछ आपने कुत्तों की प्रॉब्लम आपने की। अब आपको करना क्या है, क्या उपाय करना है, ठीक है भैया, जो आपने आपके ऊपर जिस चीज़ का दोष लगा है उसी दोष को आपको ठीक करना है, ठीक है जी। अब आपको क्या ठीक करना है वो देखिए। देखिए आप अपने घर में तीन कुत्ते पाल सकते हैं या अपनी लाइफ में तीन कुत्ते पाल सकते हैं, या एक ही दो, एक ही तरीके, एक ही कुत्ता दो रंगा पाल सकते हैं। या तो आप तीन कुत्ते पालिए, ठीक है, या फिर एक कुत्ता पालिए जिसके दो रंग हो, काला और सफ़ेद, ठीक है जी। तो हर लॉजिक होता है हर चीज़ का, काला और सफ़ेद, ठीक है। और आपको पशुओं की, चाहे वो गाय की होगी, भैंस की होगी, उनकी अगर आप घर में भैंस भी पाल के दूध निकालते हैं वो भी उनकी सेवा होगी। कोड़ियों की सेवा कीजिए। अनाथ बच्चों को अपने जन्म दिवस के, जब आपका जन्म दिवस हो उसके आसपास जरूर दान दिया कीजिए, वो आपको बहुत लगेगी।
ठीक है जी, ये चीज़ आपको आ, करेंगे तो आप अपने क्रम के जो हैं, जो आपने कृत्य किए हैं उसका प्रायश्चित आप अवश्य करेंगे। अब देखिए, अगर आपको फ्री में आ, चाहिए, आ, मतलब पर्सनल Consultation चाहिए तो आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, ज्योतिष घर इन वेबसाइट से संपर्क कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी लिंक दिए हुए हैं। तो पुत्र प्राप्त हो जाने पर जब आपको पुत्र की प्राप्ति हो जाएगी, इसको नोट कीजिए, उसके बाद क्या करना है, पुत्र प्राप्त हो जाने पर उसके कान में सोने का बाली अवश्य आपको डालनी है, कम से कम सौ घंटों तक। ठीक है जी, सौ घंटों तक आपने उसके कान में बाली अवश्य डालनी है। अगर कुत्ता मर जाए, कुत्ता खो जाए तो तुरंत दूसरा कुत्ता आपको पालना है, इसको भी नोट कर लीजिए। उसकी सेवा तथा पूरी देखभाल आपको प्रेम पूर्वक करनी है। तो यह आपका सिंपल सा था पूर्व जन्म में कृत जो आपने किए जब Ketu और गुरु यहाँ पे होगा। अगली वीडियो में, अगले पार्ट में हम बात करेंगे जब यहाँ पे चंद्रमा आठवें घर पे बैठा हो तो क्या हो सकता है, बहुत खतरनाक हो जाता है चंद्रमा, इस बात को नोट कीजिए। तो यहाँ पे इजाज़त दीजिए और अपने रिप्लाई के लिए धैर्य बना के रखिए। रिप्लाई मिलता है, कई टाइम लग सकता है, लेकिन पेशेंस बना के रखिए। जितना ज़्यादा आप सब्सक्राइब करेंगे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। हर प्लेटफॉर्म पे आपको रिप्लाई मिलते हैं, बस आपको धैर्य रखने की आवश्यकता है। नमस्कार, राधे राधे।